हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my yummy kitchen channel. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी स्वीट रेसिपी, वो है bread ka halwa. चलो हम देखते हैं उसे बनाने का तरीका और उसके साथ साथ उसके इंग्रेडिएंट्स। अब हम लेंगे टेन bread के बड़े बड़े स्लाइसेस एंड 200 ग्राम शक्कर। नेक्स्ट हम लेंगे 200 ml ऑयल, 10 से 15 मुनक्का, 10 कटे हुए बादाम, हाफ कप तरबूज के बीज, हाफ कप देसी घी, 10 से 15 कटे हुए काजू, एक चुटकी कलर पाउडर। नेक्स्ट हम लेंगे bread के स्लाइसेस। इनको हम चारों तरफ उनके किनारों को काट कर अलग कर देंगे, वरना ये किनारे ऑयल में जलकर ब्लैक हो जाएंगे। इस तरह से चारों तरफ बारीक काट कर इन किनारों को निकाल देंगे। नेक्स्ट उन bread के स्लाइसेस को चार टुकड़ों में काट कर छोटे-छोटे टुकड़े बना लेंगे। इस तरह से छोटे टुकड़े बनाने से हमारा ऑयल भी कम पड़ता है और bread भी चारों तरफ अच्छी तरह से ब्राउन हो जाता है। अब हमारा bread अच्छी तरह से छोटे-छोटे पीसेस में चेंज हो चुका है। नेक्स्ट हम एक बर्तन लेंगे, गैस को ऑन करेंगे। गैस को ऑन करने के बाद नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे 200 ml ऑयल। ऑयल को थोड़ी देर गर्म होने देंगे। नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे ऑलरेडी छोटे-छोटे टुकड़ों में काटे हुए bread के स्लाइसेस। Bread के स्लाइसेस को ऐड करने के बाद नेक्स्ट एक फाइव मिनट्स के लिए लाइट ब्राउन आए तक उसे फ्राई कर लेंगे। अब हमारे bread लाइट ब्राउन फ्राई हो चुके हैं। नेक्स्ट हम उसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इस तरह मैंने प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। नेक्स्ट एक बर्तन लेंगे, गैस को ऑन करेंगे। गैस को ऑन करने के बाद नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे देसी घी। घी को थोड़ी देर गर्म होने देंगे। नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे मुनक्का। मुनक्का को ऐड करने के बाद ऐड करेंगे काजू। काजू को ऐड करने के बाद नेक्स्ट हम ऐड करेंगे तरबूज के बीज। इसके बाद हम ऐड करेंगे कटे हुए बादाम। इन तमाम ड्राई फ्रूट्स को घी में लाइट ब्राउन आए तक फ्राई कर लेंगे।
अब हमारे ड्राई फ्रूट्स फ्राई हो चुके हैं, इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जो भी घी बचा हुआ है उसमें हम ऐड करेंगे दो ग्लास पानी। पानी को ऐड करने के बाद नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे शक्कर। शक्कर को ऐड करने के बाद नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे कलर पाउडर। इन तमाम इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करके उसे थोड़ी देर गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद नेक्स्ट हम उसमें ऐड करेंगे ऑलरेडी फ्राई किए हुए bread के स्लाइसेस। Bread के स्लाइसेस को इस तरह फाइव मिनट्स के लिए पकने देंगे। अब फाइव मिनट्स हो चुका है, देखते ही हमारा ये halwa किस तरह से रेडी हुआ है। अब हमारा halwa अच्छी तरह से बन चुका है। उसमें ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स को ऐड करने के बाद उसे अच्छी तरह से मिक्स कर कर एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये हमारी रेसिपी बनकर रेडी हो चुकी है। उम्मीद करती हूँ कि तमाम दोस्तों को ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, Share कीजिए, Subscribe कीजिए और बेल आइकन को भी हिट कीजिए। तब तक हम मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।